नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक केमिकल स्टॉक के बारे में, मतलब केमिकल कंपनी के बारे में, जो हाल ही में 2020-21 में लिस्टिंग हुआ है। और कंपनी का जो परफॉर्मेंस है आपको मैं दिखाऊंगा, बहुत ज़बरदस्त है। आप इस टाइप केमिकल के जो जितने सारे दिग्गज शेयर है उस, उस पे भी तो आप इन्वेस्ट कर ही चुके हैं, और नहीं किया है तो आप इस छोटे स्टॉक में आप निवेश कर सकते हैं। तो स्टॉक के बारे में पूरा डिटेल्स जानकारी लीजिए, उसके बाद आपको भी पता चल जाएगा कंपनी में कितना पोटेंशियल है और फ्यूचर में आपको अच्छा खासा कितना रिटर्न मिलने वाला है। तो कंपनी के बारे में बात करने से पहले मैं यही कहूँगा, आप मेरे अभी तक चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलो देखते हैं आज के केमिकल्स का स्टॉक के बारे में। पहले आपको मनी कंट्रोल साइट से मैं आपको फाइनेंशियल डिटेल, डिटेल्स दिखा देता हूँ। कंपनी की जो परफॉर्मेंस है, पहले बता दूँ, कंपनी छोटा सा कंपनी है, मिड कैप कंपनी है। पहले इसको मैं बता देता हूँ क्योंकि लार्ज कैप कंपनी में रिस्की गेम ज़्यादातर कम होता है। Mid cap company, small cap, micro cap में बहुत रिस्क, रिस्क होता है। जितना हाई रिटर्न आपको मिलता है उतना हाई रिस्क भी आपको लेना पड़ता है। तो आपको अच्छा खासा रिटर्न चाहिए तो आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में इन्वेस्ट करना है। वो मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, माइक्रो कैप हो, कुछ भी हो, आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में इन्वेस्ट करना है, तभी आप फ्यूचर के लिए अच्छा खासा रिटर्न ले पाएंगे। तो चलो देखते हैं इसका फाइनेंशियल रिपोर्ट। यहाँ पे देखिए आपको 2017 से रिपोर्ट दिया गया है, टोटल रेवेन्यू के यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है। कितना अच्छा खासा यहाँ पे स्टेयरकेस बना है कंपनी ने, आप देख सकते हैं। 2017 में 288, 18 में 342, 19 में फोर फाइव हंड्रेड, ट्वेंटी ट्वेंटी में 528 और ट्वेंटी टू वन, ट्वेंटी वन में 800 करोड़ का यहाँ पे टोटल रेवेन्यू जनरेट किया है। साथ ही साथ देखिए रेवेन्यू सिर्फ कंपनी जनरेट किया है, इसका मतलब ये नहीं कंपनी अच्छा हो गया, उसके साथ आपको उसका इन नेट प्रॉफिट के बारे में भी देखना चाहिए। तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में देखिए तो नेट प्रॉफिट तभी आता है जितना इनकम होता है उसके साथ एक्सपेंस माइनस करके जितना और टैक्स, टैक्स पे करने के बाद जो नेट प्रॉफिट बचता है कंपनी के पास, उसी के बारे में आपको देखना है। यहाँ पे देखिए नेट प्रॉफिट भी कितना ज़बरदस्त यहाँ पे दिखा रहा है। आप 2017 के बारे में बात करें तो 34 करोड़, 18 के बारे में बात करें तो 38 करोड़, 19 में 50 करोड़ और 2020 में 52 करोड़ और 2021 में 69 करोड़। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है धीरे धीरे अप ट्रेंड में ही जा रहा है, कभी भी डाउन ट्रेंड में नहीं गया। आप देख सकते हैं ये, ये एक दो साल के चार्ट पैटर्न नहीं है, ये टोटली 2017 से आपको मैं रिपोर्ट दिखा रहा हूँ। तो देखिए जिस, जिस कंपनी धीरे धीरे ईयर ऑफ ईयर बेसिस ग्रोथ बढ़ा रहा है तो उस टाइप कंपनी में आपको निवेश जरूर करना चाहिए, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा है। तो इसी के बारे में मैं यहाँ पे बात कर, कर रहा हूँ। देखिए मेरा जो मकसद है आपको अच्छा खासा पोर्टफोलियो के लिए लिए अच्छा खासा स्टॉक ढूंढ के दूँ, यही मेरा मकसद है। तो इसीलिए मैं अच्छा खासा स्टॉक आपके सामने लेके आया हूँ। तो कंपनी की जो डेप्ट है वो भी देख लीजिए, कंपनी के पास जब बहुत डेप्ट था, मतलब 1.35 करोड़ का यहाँ पे डेप्ट था, वो कंपनी अभी कम करके 0.25% लेके आया गया। तो कितना कम किया 2021 में आप देख सकते हैं। देखिए कंपनी का इनकम ज़्यादा हो गए तो डेप्ट भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ, यहाँ पे देखिए रिटर्न ऑफ इक्विटी भी आ, करीबन अच्छा था, थोड़ा सा अभी गिरावट देखने को मिला है। और ईपीएस के बारे में बात करूँ, देखिए ईपीएस भी जब ठीक ठाक है, दस रुपया था, अभी साढ़े आठ रुपया हो चुका है। और यहाँ पे आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए शेयर होल्डिंग जो पैटर्न है, देखिए अभी आपको 2021 का शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाई देंगे, क्योंकि ये जो स्टॉक मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ वो 2021 में ही लिस्टिंग हुआ है Stock Market में, तो इसीलिए सिर्फ एक साल के ही चार्ट पैटर्न यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए शेयर होल्डिंग ज़्यादातर प्रोमोटर के पास है, प्रोमोटर खुद शेयर खुद के पास रखा है, अभी तक कोई भी शेयर गिर भी नहीं रखा और कोई भी प्लेज भी नहीं किया, मतलब शेयर होल्डर ने कोई भी शेयर प्लेज करके मतलब गिरवी नहीं रख के माल नहीं उठाया, ठीक है। यहाँ पे देखिए पब्लिक के पास 26% है और आप डीआई के पास देखिए 2.69% है और एफआई के पास 5.76% है। तो ओवरऑल जो बात करूँ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है मुझे तो बहुत ठीक ठाक ही लग रहा है। फिर भी देखिए मिड कैप स्टॉक है, इसके ऊपर आपको जरूर नज़र रखना चाहिए। तो कंपनी का प्राइस रेंज आपको दिखा देता हूँ। कंपनी का जो अभी प्राइस रेंज चल रहा है वो 738 अभी आज ही के दिन प्राइस रेंज चल रहा है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है आ, वो 52 वीक का हाई आप देख लीजिए 848, और वो भी सेकेंड जुलाई में हुआ था, सॉरी 12 जुलाई में हुआ था। और 52 वीक का लो था 474 करीबन देखा जाए आ, वो भी यहाँ पे देखिए मार्च 13 मार्च 2021, मतलब सिर्फ तीन महीने के अंदर ही इसने आ, आपका फंड डबल से ज़्यादा कर दिया, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए मिड कैप का स्टॉक का यही फ़ायदा होता है, आपको अच्छा खासा रिटर्न जरूर मिल जाएगा कम दिनों में और अच्छा खासा गिरावट भी आपको देखने को मिलेगा कम दिनों में। तो इसमें रिस्क ज़्यादा है, प्रॉफिट भी ज़्यादा है। तो आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में खरीदारी करना है, तभी आप फ्यूचर के लिए अच्छा खासा पोर्टफोलियो बना पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए जो डिलीवरी आज के दिन जो डिलीवरी उठ चुका है वो भी देख सकते हैं, 45% यहाँ पे डिलीवरी उठ चुका है। तो कंपनी की जो परफॉर्मेंस है आप देख सकते हैं, कंपनी नया है फिर भी यहाँ पे बहुत एनुअल मीटिंग है, अभी तक कंपनी को भी कुछ भी डिविडेंड नहीं दिया है, क्योंकि कंपनी डिविडेंड भी नहीं देने का मतलब है कंपनी अभी लिस्टिंग हुआ है तो डिविडेंड एक साल नहीं हुआ तो अभी डिविडेंड नहीं देंगे कंपनी। तो देखिए प्रोमोटर के जो पास है वो शेयर होल्डिंग आप देख सकते हैं 65% मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ, कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं रखा है। तो कंपनी का आप नाम मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं Anupam Rasayan India limited, totally chemical sector से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे आप लिख यहाँ पे देख सकते हैं केमिकल सेक्टर है अनुपम रसायन इंडिया लिमिटेड। आप इसका नाम भी आप एन एस सी साइड में जाकर सर्च करेंगे A N U R S मतलब अनुरास इसका शॉर्ट नेम दिया गया है। तो जो आज ही के दिन करीबन देखा जाए पॉइंट एट वन परसेंट का यहाँ पे गिरावट देखने को मिला। देखिए कंपनी में अप्स एंड डाउन तो चलते रहेंगे, तो फिर भी पॉइंट वन एट परसेंट का गिरावट मिड कैप कंपनी में कोई बात नहीं। एक दिन में ट्वेंटी मतलब लोअर सर्किट भी देखने को मिल सकता है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज आप देख सकते हैं सेवन थाउजेंड करोड़। अब मैं पहले ही बता चुका हूँ मिड कैप कंपनी है। पीओ रेशियो बहुत हाई हो चुका है, थोड़ा सा आप पीओ रेशियो के ऊपर ध्यान दीजिए। पीबी रेशियो देखिए फोर पॉइंट फाइव नाइन हो चुका है, फेस वैल्यू दस रुपया है। बुक वैल्यू देखिए वन हंड्रेड सिक्सटी बुक वैल्यू के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है कंपनी। और यहाँ पे देखिए ईपीएस भी सात रुपया यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो कंपनी के पास अभी कोई कैश इन हैंड भी नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। कंपनी का बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आपको रिजर्व एंड सरप्लस देखना चाहिए, कंपनी के पास कितना रिजर्व है आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं ईयर दिखा देता हूँ, 2017 से है 193 था, अभी 18 में 381 हुआ, 19 में 431 हुआ और 20 में 514 हुआ और 2021 में 1400 हो चुका है। मतलब धीरे धीरे कितना ग्रोथ हो रहा है रिजर्व एंड सरप्लस वो भी देख सकते हैं, मतलब कंपनी के पास कितना रिजर्व है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। साथ ही साथ और भी कुछ चीज़ यहाँ पे देख लीजिए, लॉन्ग टर्म बोरिंग मतलब कंपनी के पास कितना कर्जा है आप देख सकते हैं, कर्जा भी धीरे धीरे कम हो रहा है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी है, मतलब कंपनी शॉर्ट टर्म के लिए एक साल के लिए भी यहाँ पे कर्जा लेके बैठा हुआ है। तो देखिए कंपनी बिजनेस कर रहा है, अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, तो कर्जा आपको तो लेना ही पड़ेगा, कंपनी को तो लेना ही पड़ेगा। फिर भी देखिए धीरे धीरे कर्जा भी कम कर रहा है, ये भी एक पॉजिटिव थिंकिंग है। और कंपनी के पास जो टोटल देखा जाए कंपनी का जो कैश एंड कैश है, मतलब कैश इन हैंड जितना कितना है आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं धीरे धीरे कंपनी के पास कैश भी बढ़ रहा है। अभी तो पिछले कुछ सालों में तो 100 भी नहीं क्रॉस किया, फिर भी देखिए इस साल में 295 क्रॉस कर चुके हैं। कंपनी के पास कैश भी धीरे धीरे ग्रोथ हो रहा है। तो कंपनी का जो ओवरऑल बात करूँ, कंपनी का चार्ट पैटर्न एक बार आपको दिखा देता हूँ। आज ही के दिन इस गिरावट देखने को मिला है, फिर भी देखिए जब मार्केट स्टार्ट हुआ था उसके बाद अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला, फिर भी जब मार्केट क्लोज हुआ तो फिर से वही जगह पे जाकर बंद हुआ। तो पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको वन परसेंट का रिटर्न, और एक साल के चार्ट पैटर्न देखेंगे तो फोर्टी परसेंट का रिटर्न, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो फोर्टी एट परसेंट का रिटर्न। देखिए कंपनी जो लिस्टिंग हुआ था वो भी ट्वेंटी सिक्स मार्च में, तभी लिस्टिंग का प्राइस था आ, करीबन देखा जाए फाइव हंड्रेड रुपीज़, तो तभी से आज तक कंपनी का प्राइस चल रहा है सेवन हंड्रेड थर्टी एट। तो कंपनी पहले ही मैं बता चुका हूँ, कंपनी एट हंड्रेड लेवल को टच करके आ गया, फिर भी देखिए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, फिर भी कंपनी अप टेन में जाने वाला है।
तो कंपनी का परफॉर्मेंस ज़बरदस्त है। कंपनी फाउंडेड हुआ है 1984 में, तो देखिए बहुत पुराना कंपनी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और केमिकल सेक्टर से कंपनी काम करते हैं। केमिकल सेक्टर में तो आग लगी है, तो जितने सारे केमिकल सेक्टर है वो अच्छा खासा रैली दिखा रहा है। तो आपको अच्छा खासा स्टॉक में इन्वेस्ट करना ही है तो आप इस टाइप स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर भी देखिए मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, बार बार मैं बता रहा हूँ आपको, मैं स्टडी पर्पस में बता रहा हूँ, आप इसको ऊपर स्टडी करिए, आपको खुद पता चल जाएगा कंपनी कितना स्टेबिलिटी है। मैं तो पूरा डिटेल्स आपको दिखा चुका हूँ, फिर भी आपको इसके ऊपर स्टडी करना चाहिए, उसके बाद इन्वेस्ट करिए। देखिए कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी अच्छा है, मेरे हिसाब से अच्छा है, ठीक है। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको आ, समझ में आ चुका होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। आ, तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।